आदरनिय अद्धेश मवदय ये सदन का सोभाग्य है कि आप दूसरी बार इस आशन कर विराजमान हो रहे है आपको और इस पूरे सदन को मेरी तरफ से मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ अद्धेश जी मेरी तरफ से आपको सुपामना है लेकिन इस पूरे सदन की तरफ से भी आपको अनेक अनेक शुप कामना है अम्रत काल के इस महत्वप्र कालखन में दूसरी बार इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दाईत आपको मिला है और आपका पांच वर्ष का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का पांच साल का अनुभव हम सब का विश्वास है कि आप आने वाले पांच साल हम सब का मारदर्शन भी करेंगे और देश की आशा आपके छाय पूर्ण करने के लिए ये सदन अपना दाईत्व निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमी कराए अधेने दिख जी हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि विनम्रव और व्यहवार कुशल व्यक्ति सफल सहज रित्त्य होता है और आपको तो उसके साथ साथ एक मिठी मिठी मुष्कान भी मिली हुई है आपके चहरे को ये मिठी मिठी मुष्कान पूरे सदन को भी प्रसंद रखती है मुझे विश्वास है आप हर कदम पर नए प्रतिमान नए किर्थिमान गड़ते आये हैं अठारवी लोगसभा में स्पीकर का कायरभार दुस्त्रीजार सबालना ये अपने आप में बया नया रिकॉर्ड मनते हम देख रहे हैं स्री राम स्री बलराम जाखर जी वो पहले ऐसे अध्यक्स देख जिन्होंने पांच साल कायरकाल पूरा करके फिर दुबारा उनको स्पीकर बनने का आउसर मिला था उसके बाद आप हैं जिन्हें पांच साल पूर्ण करने के बाद दुबारा इस पद पर आसिल होने का आउसर मिला गत बीच साल का एक ऐसा कालखन रहा है कि जादा तर स्पीकर या तो उसके बाद चुनाव नहीं लड़े हैं या तो जीत करके नहीं आए आप समझ सकते हैं कि स्पीकर का काम कितना कठीन है कि उसके लिए दुबारा जीतना मुश्किल हो जाता है लेकिन आप जीत करके आए हैं इसके लिए एक नया इत्याहत आपने गड़ा अधरिय अध्यक जी इस सदन में ज्यादा तर हमारे सभी माननिय सांसत आप से परिचित हैं आपके जीवन से भी परिचित हैं और पिछली बार मैंने इस सदन में आपके समझ में काफी कुछ बातें रखी भी थी और मैं आज उसको दोहराणा नहीं चाहता हूँ लेकिन मैं एक सांसत के रूप में और हम सभी सांसत के रूप में आप जिस प्रकार से एक सांसत के नाते काम करते हैं ये भी जानने योगय है और बहुत कुछ सीखने योगये हैं मुझे भी स्वास है कि आपकी कारशाय लिये आजा सांसद भी हमारे जो फरस्ट टाइमर सांसद है हमारे युवा सांसद है उनको जुरूर प्रेणा देगी आपने अपने कारक्षेत्र में समसद्य क्षेत्र में स्वस्त मा और स्वस्त सिशु एक कमिट्मेंट के साथ जो अभ्यान चलाया है और सुपोशित मा इस अभ्यान को अपने जिस प्रकार से अपने च्षेत्र में प्राथ्मित्ता दे करके खुद को इन्वाल करके किया है वो वाकई प्रेरक्ष है आपने कोटा के ग्रामिट च्षेत्र में होस्पिटल और मिल्स ये भी एक मानव सेवा का उत्तम काम जो राजरिती कामों के सिवाय करने वाले कामों में आपने चुदा है वो भी अपने आप में गाउं गाउं लोगों को स्वास्त सेवाय पहुचाने में मदद कर रहा है आप नियमित रुप से गरीबों को कपड़े, कंबल, मौसम के नुजार चाता की जरोते चाता, जूते, ऐसे अनेक सुविधाए समाज के आखरी तपके के जो लोग है, उनको खोज-कोर्तिक के पहुचाते हैं खेलों में प्रोच्छान देना आपके खेतर के युवकों में, या आपने एक प्राथफिक्ता के रुप से काम उठाया है आपके पिछले कालकाल में, सत्रहवी लोगसभा में, मैं कहता हूं कि संसदिय इतिहास का वो स्वननिम कालखन रहा है आपके अद्धिक्स्ता में, संसदि में जो अइतिहास सिक निर्णे हुए है आपके अद्धिक्स्ता में, सदन के मादम से जो सुधार हुए है ये अपने आप में एक सदन की भी और आपकी भी दिरासत है और भविश में सत्तरवी लोकसभा के समन्द में जब विश्ट्रेशन होंगे उसके विशे में लिखा जाएगा तो भारत के भविश को नई दिशा देने में आपके अद्रिक्स्ता वाली सत्तरवी लोकसभा की बहुत बड़ी भुमिका रही है आदर्णिय अद्रिक्जी सत्तरवी लोकसभा में नारी शक्ति मंदन अधिनियम 2023 जम्मू कश्मीर पुनरगठन बिदेयर भारतिय न्याय सहिता भारतिय साच्छभिल भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिता सामाजिक सुरक्षा सहिता डिजिटल पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल मुस्लिम महला विवा अधिकार सुरक्षा बिदेयर ट्रांस जेंडर पर्संस प्रोटेक्शन अब राइट्स बिल कन्यूमर प्रोटेक्शन बिल डारेक्ट टैक्स विवाद से विश्वास बिदेयर सामाजिक, आर्थिक और राष्ट्य महत्पक है ऐसे कितने ही महत्पपून एत्यासिक कानू सत्रभी लोग सभा में आपकी अध्यक्स्ता के अंदर इस सदन्य पारित किये हैं और देश के लिए एक मजबूत निव बनाई है जो कारिया आजहादी के सतर साल में नहीं होए है आपकी अध्यक्स्ता में इस सदन्य इसको करके दिखाया आदर्णिय अध्यक्जी लोग कंत्र की लंबी आत्रा में कई पड़ावाते हैं कुछ अवसर ऐसे होते हैं जब हमें किर्टिमान स्थापीत करने का सवभागी मिलता है सत्रवी लोगसभावे उपलब्धिया मुझे पुरा विश्वास है देश आज भी और भविश्य में उसका गवरोव करेगा आज देश अपनी आकांच्छाओं की पूर्ति के लिए भारत को आज़ूनिक बनाने की दिशा में जब हर करह से प्रयास हो रहे हैं मैं मानता हूं कि ये नया संसद भवन भी अम्रित काल के भविश्य को लिखने का काम करेगा और वो भी आपकी अधिक्स्ता कि नए संसद भवन में हम सबका प्रवेश आपकी ही अधिक्स्ता में हुआ और आपने संसदिय कारप्रणाई को प्रभावी और जिम्मेदार बनाने का कई महत्वकुन फैसले लिए हैं और इसलिए लोकतंत्र को मजबूती देने में मदद मिली हैं लोकसभा में हम पेपरलेज डिजिटल व्यवस्ता से आज काम कर रहे हैं पहली बार आपने सभी मानने सांसदों को ब्रिफिंग के लिए एक व्यवस्ता खड़ी की इससे सभी मानने सांसदों को भी आवशक रेफरेंस मट्रियल मिला उसके कारण सदन की चर्चा अधिक पूष्ट हुई और यह आपका एक अच्छा इनिसेटिव था जिसने सांसदों में भी विश्वास पैदा किया खां मैं भी कुछ कह सकता हूं मैं भी अपने तर्च दे सकता हूं तो एक अपने अच्छी व्यवस्ता को विख्षित किया है अधेनिय अधेक जी जी ट्वेंटी भारत की सभलता के एक महत्वपों पुरस्ट है लेकिन बहुत कम चर्चा हुई है वो है पी ट्वेंटी और आपके नेत्रुतों में जी ट्वेंटी देशों के जो पिठासिन अधिकारी हैं स्पीकर्स हैं उनका सम्मेलन आपकी अध्यक्ता में हुआ और अब तक की ट्वेंटी के जीतने सम्मेलन हुए उसमें ये ऐसा अवसरताग दुनिया के सरवाधिक देश आपके निमंत्रन पर भारत आये और बहुत ही उत्त्रम प्रकार के निर्णे उस समीट में हुए और उसने विश्व में भारत की लोगतंत्र की जो प्रतिष्टा है उसको गवरव देने में बहुत बड़ा रोल अदा किया है आदनी अद्धिक जी यह हमारा भवन यह सिर्फ चार दिवारे नहीं है हमारा यह संसत एक सो चालीस करोड देश वाश्यों की आशा का पेंद्रा संसत की कारवाई जबाब देही और आचरा है हमारे देश वाश्यों के मन में लोगतंत्र के प्रतिश उनकी निश्ठा है उसको और अधिक मजबुद बनाता है आपके मारदर्शन में सत्रह भी लोगसभा उसकी प्रोडक्टिविटी पचीस साल के हाइस लेबल पर 97 परसंट रहे और इसके लिए सब मानिय सदस्य तो अभिनंदर के अधिकारी हैं लेकिन आप विशेस अभिनंदर के अधिकारी हैं कोरोना जैसे मुश्किल कालखन में आपने हर सांसत से व्यक्तिकत फोन पर बात करके उनका हाल पूछा कहीं किसे सांसत की बिमारी की खबर आई तो आपने सदन के अधिक के नाते व्यक्तिकत उसके चिंता की और वो सभी दल के सांसतों से जब मुझे सुनने को मिलता था मुझे बड़ा गर्व होता था कि जैसे आप इस सदन के परिवार के मुख्य के रुप में उस करोना काल में भी आपने सदन का काम रुपने नहीं दिया सांसत होने भी आपके हर सुझाव को सर आंखों पे चड़ाया किसी को उपर बैठने के लिए कहां तो वो महां जाके बैठा किसी को दूसरे जगा भी जाके बैठने के लाए को वो भी बैठा लेकिन देश के काम को किसी ने रुकने नहीं दिया लेकिन आपने यह जो फैसले कि उसका परणाव है कि हम उस कठीन कालखन में भी कार्य कर पाएं और एक खुशी की बात है कि कोरोना काल में सदन ने 170 परसंट प्रोड़क्टिविटी यह अपने आप में दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी ख़बर है हादनी अद्देग जी हम सब चाहते हैं कि सदन में आचरान सदन के नियमों का परण हम सब करें और आपने बड़े सटिक तरीके से संतुलिक तरीके और कभी कभी कठोरता के साथ भी फैसले लिये हैं मैं जानता हूँ कि ऐसे निर्ने आपको पीड़ा भी देते हैं लेकिन सदन की गरिमा और व्यक्तिकत पीड़ा के में आपने सदन की गरिमा को पसंद किया और सदन की परंपरा को बनाने का प्रयास किया ये साहस्पुन काम के लिए भी आदर्णिय अद्धिक जी आप अभिनंदन के अधिकारी हैं मुझे भी स्वास है आदर्णिय अद्धिक जी आप तो सपर होने ही वाले हैं लेकिन आपकी अद्धिक ताम हैं ये ठारवी लोग सभावी बहुत सभलता पूर्वक देश के नागरिकों के सपनों को पूर्ण करेगी मैं फिर एक बार आपको इस महत्वपून दाइत्व के लिए और देश को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने वाले इस सदन के अधिक्ता के लिए रदेश से बहुत बहुत सुपतामनाई देता हूँ बहुत बहुत बधाई देता हूँ स्री जाहूल गांदी जी Speaker Sir, I'd like to congratulate you